आपका हमारे चैनल आरजब में स्वागत है वास्तु शास्त्र का हमारे जीवन पर महत्वपून प्रभाव पड़ता है वास्तु में दिशा और रंग को महत्वपून माना गया है बात करें रंगो की तो रंग व्यक्ति के जीवन को काफी हद तक प्रभावित करते हैं वास्तु के अनुसार रंगो को सही चुनाव से व्यक्ति को कई तरह की परिशानियों से मुक्ति मिल सकती है साथ ही वास्तु दोश भी दूर होते हैं बात्रूम में आमतोर पर सबी लोग बाल्टी का इस्तिमाल करते हैं लेकिन क्या आपने सोचा है कि बात्रूम में रखी बाल्टी से आपकी किस्मत बदल सकती है जी हाँ वास्तु शास्त्र के अनुसार बात्रूम में ही सबसे ज्यादा वास्तु दोश उत्पन होते हैं जिसका जीवन पर नकरात्मक प्रभाव पड़ता है ऐसे में यदि आप बात्रूम में नीली यानि ब्ल्यू रंग की बाल्टी रखते हैं तो इससे वास्तु दोश दूर होता है साथ ही वास्तु में बात्रूम को लेकर कई नियम भी बताए गए हैं बात्रूम यानि स्नानगर में ब्ल्यू कलर की बाल्टी रखना बेयदी शुब फलदाई बताया गया है वास्तु शास्तर के अनुसार बात्रों में नीले रंग की बाल्टी रखने से घर में सुख सम्रिद्धी आती है और वास्तु दोश से मुक्ती मिलती है वास्तु के अनुसार बात्रों के लिए ब्ल्यू रंग की बाल्टी सबसे अच्छी होती है साथ ही इस बात का भी जरूर ध्यान रखें कि बात्रूम में रखी बाल्टी को कभी भी खाली नहीं चोड़ना चाहिए वास्तो के अनुसार नीला रंग शनी और रहू के अशुब प्रभावों से रहत दिलाता है यदि आप शनी और रहू के दोश से परिशान है तो आपको नीले रंग का सबसे ज़्यादा प्रियोग करना चाहिए बात्रूम में बाल्टी के साथ ही आप नीले रंग का मग तोलिया और रुमाल आदी भी रख सकते हैं बात्रूम बले ही घर से थोड़ा दूर हो और सिंपल भी हो लेकिन अगर वास्तो के नीयमों का पालन नहीं किया जाए तो इससे काफी नुकसान पहुँच सकता है वास्तो नीयम के अनुसार बात्रूम में रखी बाल्टी को कभी भी खाली नहीं छोड़ना चाहिए सकरात्मक और नकरात्मक उर्जा के बरवाव के कारण ही घर में शुब और अशुब का असर पड़ता है वास्तो के अनुसार बात्रूम के दर्वाजे के ठीक सामने दर्पन या शीशा नहीं लगाना चाहिए नीयमों के अनुसार बात्रूम से निकलने वाली नकरात्मक उर्जा शीशे से टकराकर घर के दूसरे हिस्सों में फैलती है यह घर की खुशाली और समरिद्धी दोनों के लिए ही घातक सिध हो सकती है आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी उपयोगी लगी होगी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए बहुत अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करतीजिए और हाँ बेल का बटन ना दबाना भूलिए ताके हमारे द्वारा लाई गई नई वीडियो की जानकारी आपको तुनुत मिल सके और गूगल बाबा को भी पता चल जाए कि आप और हम यहाँ टाइम वेस्ट करने नहीं आये हैं जल्द मिलते हैं एक नई एवं रोचक वीडियो के साथ धन्यवाद